नमस्ते प्यारे बच्चों। बच्चों, अभी तक हम व्यंजन क, ख को सीख चुके हैं। आज हम सीखेंगे व्यंजन ग। ये हमारी हिंदी वर्णमाला का तीसरा व्यंजन है। कौन सा व्यंजन है? तीसरा व्यंजन ग। ग से देखते हैं क्या क्या होता है। ग से गगन, ग से गमला, ग से गमछा, ग से गधा, ग से गाजर। गाजर खाते हैं ना सभी बच्चे? सर्दियों की सब्जी है। जब सर्दी की ऋतु आती है तो गाजर खाने को मिलती है लाल लाल, और हम हेल्दी हो जाते हैं। और होती है ग से प्यारी प्यारी गाय। ठीक है बच्चों, आज हम ग से गगन की एक कहानी सुनते हैं। ये एक ग गगन नाम का एक लड़का है। गगन एक दिन गधे पर बैठा था और गगन का गधा तेज तेज दौड़ने लगा। तेज तेज भागते भागते गगन का गमछा हवा में लहराने लगा। तेज तेज भागने से गद हवा चलने से गधा और तेज भागा और गगन डर गया, जिससे उसकी गाजर नीचे गिर गई। गाजर नीचे गिरने से गगन रास्ते में पड़ा गगन का गमला भी टूट गया और उनको रास्ते में एक गाय मिली। गाय उनको देखकर हंसने लगी और गाने लगी, ला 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 ला। तो बच्चों, आप सभी भी ग से सभी चीज़ों को देखिए, गाइए और सुनिए। धन्यवाद।